Hi hello guys, welcome back to my channel Tanvi kitchen channel में आप सभी का मोस्ट वेलकम है। तो आज फिर एक न्यू रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, वो भी है आलू टमाटर की सब्जी जो भंडारे में बनाई जाती है और खाई जाती है और हम सब लोग भंडारे में खाने जाते हैं। तो इसी तरह की आलू टमाटर की सब्जी बनती है और ये बिना लहसुन प्याज के बन के रेडी होती है, जब भी बहुत ही टेस्टी लगती है गाइस। और हमारा भी मन ऐसे करता है कि हम क्यों ना इसको घर पे बनाया जाए और खाया जाए। और कई लोग तो इस सब्ज़ी को ट्राई भी करते हैं, जब भी वो ऐसा टेस्ट नहीं आ पाता है, लेकिन मेरे बताए तरीके से आप बनाओगे तो आपकी सब्ज़ी का बिल्कुल भंडारे वाला, जो भंडारे में खा के आए हो वैसा ही टेस्ट इस सब्ज़ी में आने वाला गाइस। तो ये देखिए गाइस, आपको सबसे पहले तो इस बात का ध्यान रखना है कि आप ऑयल जो आलू है बॉईल करो, उनको ठंडा होने के बाद में ही आपको तोड़ना फोड़ना है। तो आपको मोटे मोटे टुकड़ों में ही तोड़ना है, ऐसे नहीं कि बिल्कुल मैसी सा कर लेना है। और आलू को ठंडा होने के बाद में ही मैश करना है, ऐसे नहीं कि गरम गरम कोई कर दो आप। गरम गरम की सब्ज़ी नहीं बनानी, ठंडा होने के बाद में बनानी है, जब भी आपकी सब्ज़ी टेस्टी बनेगी। तो करीबन मैंने चार से पाँच के लगभग मैंने आलू लिए थे और, और मैं करीबन चार टमाटर ले रही हूँ। चार टमाटर ये मोटे मोटे साइज़ के हैं, यदि छोटे साइज़ के हैं तो पाँच ले लीजिएगा। तो टमाटर भी आपको ज़्यादा क्वांटिटी में लेना है, जितने आप आलू ले रहे हो उसके लगभग ही आपको टमाटर लेने हैं। तो आलू टमाटर की सब्ज़ी बन रही है भाई, तो आलू टमाटर बराबर मात्रा में लोगे जब भी तो सब्ज़ी अच्छी बनेगी। तो ये थोड़े मोटे साइज़ के, इसलिए मैंने चार टमाटर लिए हैं और इन्हों के इस तरह से टुकड़े कर लेंगे पूरे टमाटर के। तो ये सब्जी में ज़्यादा मसाले बिल्कुल नहीं जाते, बिल्कुल कम मसालों में ही ये सब्जी बन के रेडी होती है और बहुत जल्दी बन भी जाती है, बहुत ही टेस्टी लगती है गाइस। और जब हम भंडारे में खाने जाते हैं वो सब्जी बिना लहसुन प्याज की बनती है, क्योंकि वो प्रसाद के रूप में दी जाती है, तो इसलिए उसमें लहसुन प्याज नहीं डालता है, जब भी ये सब्जी बहुत ही टेस्टी बनती है। तो ये मैंने कढ़ाई ले ली है, स्टील वाली कढ़ाई ली है, आप कौन सी भी कढ़ाई में बना सकते हो, सिल्वर की या जैसे नॉन स्टिक हो, जो आपको पसंद हो उसमें बनाइए। तो ये मैंने सरसों का तेल लिया है इस सब्जी में, तो सरसों के तेल को अच्छे से गर्म कर लेना है। तो मैंने सौंफ की सौंफ डाला है इसमें, जीरे की जगह हींग डाली है, कड़ी पत्ता डाल दिया है, थोड़ा सा मैंने कसूरी मेथी डाला है, ड्राई वाला कसूरी मेथी इसी टाइम डालिएगा जब भी सब्जी का टेस्ट अच्छा आएगा गाइस। और खड़े गरम मसाले डाल दिए मैंने। और अब मैं क्या कर रही हूँ, इसमें हल्दी पाउडर डाल दे रही हूँ और लाल मिर्च पाउडर इसी समय डाल देंगे ताकि हमारी सब्जी का कलर अच्छा आए, और नमक डाल देंगे। तो अब मैंने तुरंत इसमें टमाटर डाल दिए हैं। और यदि आपके पास हो सके तो आप जो जैसे खड़ा आता है धनिया, खड़ा धनिया आता है साबुत वाला, वो ले सकते हो, उसको क्रश करके डालिएगा। मेरे पास नहीं था तो मैंने नहीं डाला, लेकिन आपके पास हो तो ज़रूर डालिएगा, उससे बहुत ही अच्छा इस सब्ज़ी का टेस्ट आने वाला है, जायका बढ़ जाएगा। तो अब मैंने क्या किया है, इसमें पानी डाल दूँगी, हल्का सा पानी डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालना है, हल्का सा डाल देना है ताकि हमारे टमाटर हैं जो गल जाए। टमाटर बिल्कुल गल जाने चाहिए, इसलिए हमने थोड़ा सा पानी इसमें डाला है, ज़्यादा नहीं डाला है। और अब इसको मैं पाँच मिनट के लिए ढक के पका लूँगी।
पाँच मिनट के ढक के पका के और ढक के पकाएंगे तो उससे क्या होगा, हमारे टमाटर बिल्कुल गल जाएंगे, मैसी से हो जाएंगे। तो ये देखिएगा इस हमारे टमाटर हैं बिल्कुल गल चुके हैं। पाँच मिनट के लिए मैंने ढक के पका लिया था तो ये बिल्कुल गल गए हैं और इसको इस तरह से चम्मच से चलाएंगे तो देखिए बिल्कुल मैश हो चुके हैं। अब मैं क्या करूँगी, इसमें हरा धनिया डालूँगी थोड़ा सा, क्योंकि मेरे पास साबुत धनिया नहीं था तो मैंने नहीं डाला, तो थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे तो उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और दो से तीन के लगभग मैंने हरी मिर्च ली है, बीच में से लंबे लंबे स्लाइस में कट कर लिए ताकि बच्चों को में ना आए, बच्चों को ज़्यादा तीखा पसंद नहीं होता है, इसलिए मैंने लंबे लंबे स्लाइस में कट करके डाल दी है। तो अब मैंने हरा धनिया इसमें डाल दिया है और ये देखिए इससे भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगी। यदि आपके पास जो साबुत धनिया होता है वो नहीं हो तो हरा धनिया ही डालिएगा, तो उससे भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और अब मैंने गरम मसाला डाल दिया है, तो ये सब चीज़ें डाल दी है। आप ऐसे मत करिएगा कि धनिया पाउडर डाल दो, धनिया पाउडर पता नहीं कब का पिसा हुआ होता है तो उसका टेस्ट इतना अच्छा नहीं आता है। जो आप जो सब्जी में टेस्ट लाना चाहोगे वो सब्जी में नहीं आएगा, ये मैं पहले बता दे रही हूँ आपको। तो आप साबुत धनिया डालेगा, साबुत धनिया क्रश करके डालेगा हो तो, यदि ना हो तो आप हरा धनिया इस टाइम डाल दीजिएगा। जो आप धनिया पाउडर डालोगे उसमें ये टेस्ट नहीं आएगा। तो अब मैंने आलू डाल दिए हैं जो मैंने मैश करके रखे थे मोटे मोटे में, ऐसे नहीं कि बिल्कुल मैश कर देना, वैसा नहीं करना, आपको आलू को जैसे मोटे मोटे में रखना है। तो ये मैंने मैश का मैश किए हुए आलू इसमें डाल दिए हैं। और अब मैं क्या करूँगी, इसमें पानी डाल दूँगी। तो पानी आप जितना आपको जैसे सब्ज़ी कितनी कैसी पसंद है, ज़्यादा तरी वाली ज़्यादा पानी वाली पसंद है या ना ज़्यादा थिक हो ना ही ज़्यादा पतली हो, इस तरह की हो, तो आपको जैसी पसंद हो उसके अकॉर्डिंग पानी डाल दीजिएगा। और मैंने पानी डाल दिया है। अब मैं पाँच से दस मिनट के लिए इसको ढक के पका लूँगी। पाँच से दस मिनट के लिए स्लो टू मीडियम गैस पे रखिएगा। अब पाँच से दस मिनट हो गए हैं और मैं इस ढक्कन को हटा दे रही हूँ। तो पाँच से दस मिनट के बाद में ये देखिए हमारी सब्ज़ी का कलर क्या निकल के आया है, ये आपको मैं दिखाऊंगी गाइस। तो ये हमारी सब्ज़ी का कलर देखिए कितना अच्छा नज़र आ रहा है, बहुत ही अच्छी सब्ज़ी हमारी बन के रेडी हुई है गाइस, बहुत ही अच्छी बनी है। और ये आपको इतनी पतली नज़र आ रही है ना, जब ठंडी हो जाएगी तो और थोड़ी थिक हो जाएगी। तो इसको थोड़ा पतला ही रखिएगा, ऐसे नहीं कि बिल्कुल जैसे आपको इसमें कम पानी नज़र आए, थिकनेस सी सही सी लगे, तो वो क्या होता है कि ठंडी होने के बाद में और थिक हो जाती है। तो थोड़ी ये सब्ज़ी पतली ही रहनी चाहिए जब ये सब्ज़ी अच्छी लगती है। तो अब मैं हमारी सब्ज़ी बिल्कुल ऑलरेडी बन चुकी है। अब मैं क्या करूँगी, इसमें हरा धनिया डाल दूँगी। हरा धनिया आप भर भर के डालिएगा, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है हरा धनिया से। तो हरा धनिया तो इस सब्ज़ी की जान होता है, जब भी ये सब्ज़ी टेस्टी लगती है। तो ये हमारी सब्ज़ी बिल्कुल भंडारे वाली बन के रेडी हो गई है गाइस।
आप इसको पूड़ी के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है। भंडारे में जो इस सब्ज़ी के साथ पूड़ी देते हैं ना तो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ जाता है खाने के बाद। तो ये आप ये सब्ज़ी बिल्कुल भंडारे वाली सब्ज़ी वाला टेस्ट आ रहा है, वैसी सब्ज़ी बनी है। और क्यों ना आप घर पे ये सब्ज़ी बना सकते हो, बहुत ही आसानी से बन जाती है, ज़्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लगता है, बिल्कुल कम सामान में बन के रेडी होती है। गाइस मैंने आपके सामने बनाई है, कोई ज़्यादा सामान इसमें मैंने नहीं ऐड किया है। अब मैं एक बाउल में सर्व कर दे रही हूँ और आपको मैं टेस्ट करके भी दिखाऊंगी कि ये सब्ज़ी कितनी अच्छी बनी है। तो इस सब्ज़ी को आप रोटी, चपाती, चावल किसी के भी साथ खा सकते हो, लेकिन ये ज़्यादातर ये सब्ज़ी खाने में मज़ा पूड़ियों के साथ ही आता है। पूड़ी बनाओगे ना, पूड़ी के साथ ही ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है। तो ये हमारी आलू सब्ज़ी बन के रेडी हो गई है गाइस। और मैंने इंस्टाग्राम भी जो बनाया हुआ है, आईडी बनाई हुई है, खाने की वीडियो मैं डालती रहती हूँ। यदि मेरा इंस्टाग्राम नहीं देखा हो तो इसी नाम से Tanvi kitchen या सिक्स, Tanvi kitchen six नाम से है, तो उस पर भी जाके आप फॉलो कर सकते हो। उस पर भी मैं छोटे-छोटे खाने की रेसिपी डालती रहती हूँ, तो आप जाके देख सकते हो। मेरी आपकी आपको मेरी वीडियो थोड़ी भी पसंद आ रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किए बगैर मत जाइएगा और आप इस पे भी मेरे को प्यार दीजिए, क्योंकि मैं बहुत ही मेहनत से ये वीडियो बनाती हूँ। और आपको यदि कोई कमी नज़र आ रही हो तो उस कमी को भी आप कमेंट करके बता सकते हो, मैं उसको सुधारने की कोशिश करूँगी। और आपको हमारा वीडियो थोड़ा भी अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किए बगैर मत जाइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ताकि मैं इसी तरह की अच्छी अच्छी वीडियो डालूँ तो आपको टाइम टू टाइम मिले। तो ये हमारी सब्जी भंडारे वाली बिल्कुल बन के रेडी हो गई है। तो इसी तरह से भंडारे में भी जैसे ये धुंधा होता है उसमें डालते हैं तो वैसा ही टेस्ट आए, इसलिए मैंने इसमें डाली है और मैं खुद खाने वाली हूँ इसको, तो ऐसे ही खा जाऊँगी बिना पूड़ी बिना रोटी के। ये बहुत ही अच्छी लगती है इसी तरह खाने में। तो आपको हमारी ये सब्ज़ी बनाने का तरीका थोड़ा भी अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किए बगैर मत जाइएगा, मेरे चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब, ताकि मैं आपके साथ इसी तरह के वीडियो शेयर करती रहूँ। तो ये देखिए गाइस, मेरे को तो खाने के बाद बहुत ज़्यादा मज़ा आ गया, बहुत ही टेस्टी यम्मी सी चटपटी सी बन के रेडी हुई है। तो आप भी ये सब्ज़ी बनाइए और खाइए और मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाइएगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो।